Hello my dear friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप अपने परिवार में बहुत ही खुशहाल होंगे। आपका मेरे इस channel easy life with Reena में बहुत बहुत स्वागत है। इस ब्लॉग में मैंने शाम के छः बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे तक की रूटीन शेयर करी है। मैंने डिनर में बनाया है मटर का निमोना। कैसे यूपी में कम तेल में स्वादिष्ट मटर का निमोना बनाया जाता है, इस रेसिपी को शेयर किया है। सुबह की प्रेपरेशन मैं कैसे करती हूँ ताकि स्कूल पर टाइम पर जाया जा सके और family घर को भी अच्छे से टेक केयर किया जा सके। कैसे अपने वूलन की क्लॉथ्स को ऑर्गेनाइज़ करती हूँ और क्या लगाती हूँ फेस पर जिससे आपको पार्लर जैसा ही, फेशियल जैसा ही निखार और ग्लो पाँच मिनट में मिल जाता है। तो ये सब देखने के लिए मेरे साथ बने रहिए वीडियो के एंड तक। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरी वीडियोस थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, अच्छी लगे तो वीडियोस को लाइक करना और channel पहले पहली बार आए तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो जी बज गए हैं छः, ये घड़ी सिर्फ पाँच मिनट आगे की हुई है। तो अभी मैं अब बना रही हूँ सबके लिए चाय। कोई मीठी वाली चाय पीता है, कोई कम मीठी पीता है। तो अब मैं बना रही हूँ हस्बैंड के लिए चाय। वो हमेशा ही शक्कर गुड़ की चाय ही पीते हैं। उनकी चाय बनाकर उसके बाद सिस्टर कह रही है कि दूध बॉयल करना है क्योंकि दूध आने वाला है, तो चाय का काम ख़त्म करो। तो जो मैं चाय पीती हूँ मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में शेयर करूँगी मैं कौन सी वेट लॉस वाली चाय पीती हूँ। तो गेहूँ मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था, मैंने धुल लिया था। धूप बहुत तेज़ हो गई है तो गेहूँ भी मेरा सूख गया था, आटा पिसकर आ गया था। इसी ड्रमी में आटा मैं भर के रख रही हूँ। ये ड्रमी लगभग मेरी बीस किलो की है, तो मैं अंदाजे से मुझे पता चल जाता है कि बीस पच्चीस किलो ही मैं गेहूँ को धुलती हूँ, साफ़ करके सुखा लेती हूँ। तो उतना ही मैंने गेहूँ पिसवा लेना है और आटा ले आना है। अगर थोड़ा बहुत बच भी जाता है तो एक डिब्बा लगाया हुआ है पाँच किलो वाला, तो उसमें रख लेती हूँ। लेकिन इस बार तो एग्जैक्ट ही मेरा मेज़रमेंट काम आया, मेरा बीस किलो आटा इसमें फुल आ गया था। तो इसी को मैं भर रही हूँ। सिस्टर कह भी रही है कि आपने ना ये कैबिनेट साफ़ करनी है। मैं कहा चलो कोई बात नहीं, आज इसको भर लेते हैं। तो अगली बार क्या करेंगे, जब ड्रमी में आटा भरेंगे ना तो इसका ड्रम को निकाल के पूरा कैबिनेट क्लीन करके तो फिर इसमें रखेंगे। गंदा तो हुआ नहीं होता, लेकिन जैसे आटा निकालते हैं ना, छानते हैं, रखते हैं, करते हैं, तो फिर भी आटा इर्द गिर्द गिर ही जाता है। तो इसीलिए वो कह रही थी आटा साइडों में गिरा हुआ है। मैं कहा अभी कोई बात नहीं है, जब चींटियों का मौसम आएगा तब थोड़ी दिक्कत होती है कि चींटियाँ इर्द गिर्द आ जाती हैं, तब हम बिल्कुल ही इसको क्लीन रखते हैं। अगर आटा इर्द गिर्द गिरा भी होता है तो उसको साफ़ कर देते हैं। तो आज ही बनाने जा रही हूँ मटर का निमोना। हमारे यहाँ बिल्कुल ही कम तेल में मटर का निमोना बनाया जाता है। हम लोग तेल मसाले का इस्तेमाल बहुत ही कम करते हैं। खाना जितना सिंपल हो, सादा हो, वही हम खाते हैं, उससे हमारी सेहत भी ठीक रहती है। तो ये आलू और मटर दोनों ही मेरे किचन गार्डन के हैं, इसीलिए दोनों का साइज़ बहुत छोटा है। वैसे तो मैं क्या करती हूँ, अमूमन ही ये जो आलू बिना छिलके, बिना छील के ही बनाती हूँ, लेकिन आज मुझे मटर का निमोना बनाना है। इन आलूओं को छील के कट करके इनको फ्राई करना है, तो इसीलिए इनको मैं छील रही हूँ। मटर है, मटर भी मेरे किचन गार्डन की, इसीलिए आपको इसका भी साइज़ छोटा लग रहा है। जितना हम ऑर्गेनिक चीज़ें खाएंगे, जितना सिंपल खाएंगे ना, उतनी हमारी हेल्थ अच्छी रहेगी, उतना हम डॉक्टरों के पास जाने से बचेंगे, मेडिसिन से बचेंगे। इन आलूओं को मैं छील लूँगी। मटर के नमूने में वैसे तो आलू कम डाले जाते हैं, लेकिन बच्चे हैं घर में, आलू लाइक करते हैं, तो इसीलिए मैं थोड़े से आलू ज़्यादा डालूँगी। ये सरसों के तेल में ही हमेशा खाना बनाती हूँ, इसी तेल में ही मैं सारा मटर का निमोना बनाऊँगा और इतना बन के स्वादिष्ट आया था ना, सबने तारीफ़ की। सबसे ज़्यादा तारीफ़ तो मेरे पिताजी करते हैं। वो साल में ना मुझे बस आठ से दस बार ही कॉम्प्लीमेंट देते हैं कि आज तुमने ये सब्ज़ी अच्छी बनाई है, आज नहीं बनाई है, क्योंकि उनको पूरा अच्छे से पता है भी किसमें तेल कच्चा रह गया, किसमें ज़्यादा हो गया, किसमें लहसुन ज़्यादा था, किसमें टमाटर ज़्यादा था, किसमें प्याज कम था, किसमें ज़्यादा डालना था, वो सब मुझे बताते रहते हैं। तो उनसे बड़ा शेफ़ मुझे लगता कोई नहीं है। तो उन्होंने तारीफ़ करी तो मुझे लगा कि बहुत अच्छी बात है, ये अच्छा बना है। तो मटर को क्या करना है आपने ना, जब तक आलू फ्राई हो रहे हैं तो ये चॉपर, जिसकी वीडियो मैंने लास्ट में बताया था ना कि दो इलेक्ट्रिक चीज़ें हैं किचन में जो मैं यूज़ करती हूँ, जिससे मेरी लाइफ बहुत ज़्यादा इजी हो गई। ये ये बोरोसिल का इलेक्ट्रॉनिक चॉपर, इसमें आपने मटर को क्रश कर लेना है। बिल अगर मिक्सर ग्राइंडर में करोगे तो बिल्कुल पेस्ट बन जाएगी, वो हमको नहीं चाहिए। इसमें हमको चॉप करना है, मतलब कि एक मटर के दाने तीन से चार पीसेस में कट जाएं, इतना ही हमने इसको चॉप करना है।
पुराने टाइम में पता क्या होता था, तब होता था सिलबट्टा। अगर घर में सिलबट्टा है अब उस पर करो तो उससे और अच्छा बनेगा, लेकिन अब मेरे घर में तो सिलबट्टा है नहीं, पुराने घर में ज़रूर था, तो मैं यहाँ लेकर नहीं आई, तो इसी में ही उसमें टाइम भी बहुत लगता है, तो इसमें भी उत, वही वाला टेस्ट या मिल जाएगा और जल्दी मिल जाएगा बहुत।
मुझे लगता है कि इसको मटर का निमोना इसीलिए कहा जाता है कि ये क्रश कर दी गई ये मटर है। आम तो हम आलू मटर, मटर पनीर, मलाई, मेथी मटर बहुत सब्जियां बनाते हैं ना, ये मटर क्रश की हुई है। ऐसे ही वो छोलुआ आता है ग्रीन वाला, उसको भी अगर आ, ऐसे ही क्रश करके बनाओ, उसको रगड़वा छोलुआ बोलते हैं, वो भी सब्जी बहुत अच्छी बनती है। तो आलू आलू नहीं, तेल, तेल का आपने ऐसे ध्यान रखना है कि तेल बिल्कुल कम भी नहीं डालना। अगर तेल कम डालोगे ना तो वो आलू कच्चे रह जाएंगे अंदर से और बाहर से जल जाएंगे। तो इतने तेल में ही आप धीमी आंच पे इसको पकाते जाना, ये आलू बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। उसके बाद मैं डाल रही हूँ आठ से दस बड़ी। ये बड़ी जो है ना, ये अच्छा, ये चीज़ ना मेरे मम्मी के घर से आई थी, मेरा मायका पास में ही है, तो चावलों की है ये, बॉयल्ड है ये, तो मैंने तो नहीं बनाया था, कोई आया था उनको मैं देने गई। तो ये बता रही हूँ, ये जो बड़ी है ना, ये दली
और जो मिठाई वाला पेठा आता है ना, उससे मिलकर बनाई जाती है। तो आपको मैं रेमेडी बता दूँगी, मुझे तो आती नहीं है, मुझे ना कोई ना कोई रिश्तेदार भेज देता है या मेरी मम्मी मुझे भेज देती हैं, मैं तो उनसे यूज़ कर लेती हूँ। तो इसमें मैं डाल रही हूँ उसी तेल में जिसमें आलू मैंने फ्राई किया ना, उसी तेल में और तेल ऐड नहीं किया। उसमें मैंने डाली पाउडर वाली हींग। अगर आपके पास दानेदार हैं तो दो ही दाने डालना क्योंकि सब्ज़ी कड़वी हो जाएगी। उसके बाद मैंने इसमें डाला थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी ये साबुत लाल मिर्चें और दो तेज पत्ते। आप अच्छा साबुत लाल मिर्चें ना बड़ों की कटोरियों में जाएँगी, बच्चों की कटोरी में नहीं जाएँगी। जिसको खानी होगी बड़े भी वो खा लेंगे, नहीं खाना होगा तो उसको निकाल के साइड में कर रख देंगे। लेकिन कई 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 बार होता है कि थोड़ा सा तीखा खाने का मन करता है, क्योंकि ये जो मटर है ना, ये किचन गार्डन वाली, ये मीठी है। अगर इसको कम मिर्ची रखेंगे तो बिल्कुल फीका फीका बन जाए। उसके बाद ये है धनिया, ये लहसुन की पत्तियाँ, चार हरी मिर्चें, अदरक का टुकड़ा और ये पाँच सात कलियाँ लहसुन की। वो जो ग्रीन ग्रीन लंबे देख रहे हो ना, लहसुन की पाती है, ये लहसुन अभी उग रहा है। इसको डालूँगी ना सब्जी का स्वाद और बढ़ जाएगा। तो ये है मेरा बोरोसिल का मिक्सर ग्राइंडर। इसमें ना छोटे वाले जार में मैं इसका पेस्ट बना लूँगी। तो पेस्ट बना के मुझे लगा थोड़ा एक क्रश नहीं है, थोड़ा सा पानी थोड़ा ही डाला था, एक चम्मच बस, अपने आप ही हो गया था। अच्छा, उसमें जब तड़का, मतलब इसमें हम प्याज और टमाटर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, ऐसे ही बनाते हैं। तो मटर को अच्छे से भूनना है, इतना भूनना कि मटर लाल हो जाए। जब मटर लाल होने लग जाए ना, तो ये पेस्ट जो बनाई है, अदरक लहसुन, हरी लहसुन की पाती, हरी मिर्च, इसको आपने इसमें डाल के अच्छे से भूनी जाना है। इतना भूनेंगे कि यह साइडों में तेल छोड़ देगा। और मैं ना फटाफट राइस भी अपने धुल के चढ़ाने लगी, क्योंकि टाइम मटर के नमूने में लगता ही लगता है। अगर कोई भी खाना है उसको धीरे धीरे बनाओ ना, तभी उसका स्वाद बढ़ता है। तेज़ बनाओगे तो उसका स्वाद उसमें नहीं आता है। तो मैंने कहा लगते हाथ फटाफट चावल को धुल के चावल मैं चढ़ा दूँ तो वो भी पकते रहेंगे। तो यहाँ पर चावलों को मैं ऐसे धुलती हूँ, चार बार पानी से इसको मसल मसल के धुल लेती हूँ। नॉर्मली हम बॉयल्ड राइस ही डेली खाते हैं। जब कभी पुलाव बिरयानी खानी होती तभी हम फ्राइड खाते हैं। और मोटा वाला जो लंबे वाले जो बासमती है, फुल बासमती, उसी का यूज़ करते हैं। अदरवाइज़ डेली हम बासमती टोटा ही खाते हैं। तो साथ साथ इसको भी मैं चलाई जा रही हूँ। अच्छा, ये मटर और जो पेस्ट मैंने डाली थी वो सारा अच्छे से भुना गया। कच्चा नहीं रखना आपने, नहीं तो बिल्कुल सब्जी अच्छी नहीं, अच्छे से भून लेना। उसके बाद हल्दी, वो देगी लाल मिर्च थी, वो तीखी लाल मिर्च थी कलर के लिए सिर्फ। और सेंधा नमक का हम हमेशा ही इस्तेमाल करते हैं। तो नमक आप अपने घर के जो भी स्वाद अनुसार जो लोग खाते हैं उसी के मुताबिक ही आप डालिएगा। मेरे घर में बस ठीक ठीक नमक खाते हैं, ना ज़्यादा ना बहुत ही कम। हल्दी, नमक, लाल मिर्ची, इन अच्छे से सबको अच्छे से भूनना है, पानी नहीं डालना अभी भी आपने। फिर जो आलू और बड़ी दोनों पका के रखी हुई हैं, फ्राई करके रखी हुई हैं, इनको भी आपने इसमें ऐड कर देना। इनको भी इकट्ठे करके, ताकि सारे जो मसाले हैं डाले हैं ना, हल्दी, नमक,
और ये सारे आपस में रच मिच जाएँ। उसके बाद मेरे पास ये सब्जी मसाले की पैकेट है, तो ये मैं डाल रही हूँ। इसमें तकरीबन दो से तीन ग्राम मसाला होगा। आप कोई भी मसाला ऐड कर सकते हो, गरम मसाला डालना वो डाल दीजिए, सब्जी मसाला डालना सब्जी मसाला डाल दीजिए, बस ज़्यादा मसाला नहीं ऐड करना। ऐसे ही ना सब्जी का जो नेचुरल टेस्ट है वो मिलेगा। अब ज़्यादा मसाले डाल देते हैं ना तो मसाले का टेस्ट आता है, वो जो सब्जी का अपना जो नेचुरल टेस्ट होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। अच्छा, ग्रेवी का ध्यान आप ऐसे रखेंगे, अगर आप इसको रोटी के साथ खा रहे हो तो थोड़ी थिक रखेंगे। मैं इधर साइड में राइस भी देखी जा रही हूँ, वो बन रहे हैं कि नहीं। तो मैं राइस मैं ऐसे बनाती हूँ, थोड़ा सा इसमें देसी घी और थोड़ी सी हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून से भी कम इसका नमक डाल देती हूँ बस। और ये मेरी मसालेदानी ख़त्म हो गई तो इसमें नमक, तो मैं इसमें नमक भी ऐड कर रही हूँ। अच्छा, मैं ये बता रही थी कि निमोना में आपने ध्यान रखना है कि अगर आप रोटी के साथ खाओगे तो थोड़ी इसको थिक रखोगे। ये मेरा मसाला बॉक्स बना हुआ, इसी में मेरे सारे मसाले वाले बॉक्सेस पड़े हैं। ये मसालेदानी, ऊपर जो डब्बा दिख रहा है पर्पल कलर का, इसमें मेरे खड़े मसाले जैसे कि दालचीनी, तेज़पत्ता, साबुत लाल मिर्चें, काली मिर्च रहती। ये मेरी पेंट्री थी, इसमें सारी मेरी ग्रॉसरी का सामान, दालें, चावल सब कुछ रखा होता है। तो जब बॉयल आ गया चावल को मैंने गैस को सिम कर दिया। तो अब मेरे घर में तो जी राइस के साथ खाते हैं, तो थोड़ी सी मैं ग्रेवी पतली रखती हूँ। वैसे मैंने इसमें ढाई गिलास के करीब पानी डाला था। तो सब्जी बन रही है, उधर राइस बन रहे थे, तो टाइम को तो सेव करना ही था। ये आ गई थी हरी सब्जी, मेथी, मेथे और सोआ, पालक, ये तीनों सब्जियां मेरे पिताजी को ग्रीन सब्जी बहुत पसंद है, हमको भी पसंद है, बच्चे भी खाने लग गए हैं अब तो, उनकी हैबिट बन गई है। तो सोचा जब तक सब्जी और राइस बन रहे हैं तो सुबह की प्रेपरेशन कर लूँ। तो ये मैंने धुल के पहले ही शाम को रख दिए थे, सारा पानी इसका बिल्कुल ही निकल गया था, सूख गए थे। तो साथ ही चॉपर बोर्ड पे लेके इसको भी कट करने लग गई थी, क्योंकि ये टाइम को तो हमने ऐसे ही देखना होता है। तो चाहे आप job करते हो, चाहे घर में भी रहते हो, टाइम को पूरा यूटिलाइज़ करें बीच बीच में, क्योंकि अभी किसी को खाने का मन नहीं था। मम्मी के घर से ना वो चावलों के दली महा के वो फरा बन के आ गए थे, तो सबने शाम को वो खा ली, पेट तो वैसे ही भरा हुआ था। और कहते हैं ना जब तक भूख ना लगे ना तो खाने का स्वाद भी नहीं आता है। मैंने कहा जब आपको भूख लगेगी ना, वैसे तो मैं आठ बजे चपातियाँ बनानी शुरू कर देती हूँ, लेकिन आज कोई बोल ही नहीं रहा था कि खाना खाना है, नहीं तो फटाफट सब लोग आ जाते हैं। मैं कहा चलो फिर तब तक मैं और कोई काम कर लेती हूँ। तो इसीलिए फिर मैं यहाँ पर अपने मेथी, सोआ और पालक को कट करके रख दूँगी। सुबह बस क्या करूँगी, आलू को कट कर लूँगी, लहसुन और हरी मिर्च, इसी का सरसों के तेल में तड़का लगा के डाल दूँगी। प्याज टमाटर का इस्तेमाल नहीं करूँगी और हल्का सा नमक, बस ऐसे ही सब्जी को बनाती हूँ। बिल्कुल ही सिंपल सब्जी बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। निमोना जी लगभग मेरा हो गया रेडी। दो से चार बॉयल आएंगे ना, जैसे ही आपका वो तेल छोड़ने लग गया, पानी ऊपर बॉयल आ गया ना, ये नमूना बन के रेडी हो गया। इतनी ही गाढ़ी ग्रेवी रखूँगी और राइस के साथ भी बच्चे खाएंगे और चपाती के साथ। और कोई सब्जी मैंने नहीं बनाई थी।
क्योंकि दोपहर को मैंने बनाया था मटर पुलाव, बस वही खाया था, शाम को मम्मी के घर से आ गया था। चलो जी, हो गया था सबका। राइस भी बन गए, मटर पुलाव भी बन गया, मेथी यहाँ पे कट कर रही थी, मैंने कहा चलो अब एक एक ही पूर काटा था, अब और भी काट लेती हूँ। ये सब कुछ कट करके बाबू कह रहे थे ना आप खा लो मेथी सोया पालक जितना भी खा सकते हैं, क्योंकि गर्मी आ गई है, फूल देने लगे, कुछ नहीं मिलेगा आपको। मैंने कहा चलो ठीक है, जितने दिन इसका हम यूज़ कर सकें तो मेथी सोया पालक मैंने कट करके इसको ढांक करके रख दूँ, क्योंकि अभी तो मैं ना इसको बाहर ही रखूँगी, अभी इतनी गर्मी नहीं आई कि ये ख़राब हो जाएगा, पानी छोड़ेगा। तो फिर अब अंदर आ गई मैं बेडरूम में, तो मेरी सारी जैकेट्स वगैरह धुल गई हैं, हाफ भी, फुल भी, ब्लेज़र भी। तो मैंने ना ऐसे बैग मंगवाए हुए हैं, एक कॉम्बो पैक मंगवाए हुए हैं, कोई छः का पीस, कोई आठ का, कोई बारह का। जब से हम न्यू घर में शिफ्ट हुए हैं तब से न्यू घर में क्यों आठ दस पैक तो हमने पुराने घर में मंगवाए हुए थे। तो ये ना बड़े मज़े के हैं, आपको देखने बड़े छोटे लगेंगे। आप देखिए कितनी जैकेट्स मैंने इसमें रख दी हैं, सब के ऐसे ही ना अलग अलग मंगवाए हुए हैं, जैसे मेरे अलग हैं, अब विंटर के सारे कपड़े इसमें रख दूंगी, ऐसे ही हस्बैंड के लिए हैं, बच्चों के लिए, बच्चों के भी दीक्षा के अलग, दवांशी के अलग, सिस्टर के अलग, देवर के अलग, सभी ऐसे ही कपड़े रखते हैं। गर्मियों के निकाल लेंगे, बैग हो जाएंगे खाली, और सारे विंटर के क्लॉथ इसमें रख दूंगी तह लगा के। और कपड़े बड़े ही सिस्टमेटिक रहते हैं, ऑर्गेनाइज रहते हैं, ख़राब भी नहीं होते, ना ही उनमें सिलवट्टे पड़ती हैं, क्योंकि वो आपको ट्रांसपेरेंट सा वो दिख रहा है ना, वो उससे पता भी चल जाता है किस बैग में क्या पड़ा है। किसी तरह की कोई सूटकेस, कोई बैग, कोई पॉलीथीन की जरूरत नहीं पड़ती। नहीं तो पहले हमको बड़ी दिक्कत होती थी यार किस में रखें कपड़े, कभी सूटकेस में रख देते थे तो कहीं कभी आना जाना पड़ जाए तो सूटकेस खाली करो, चलो जी सामान उसमें पैक करो फिर जाओ। अब कोई प्रॉब्लम नहीं आई क्योंकि हमने इधर थोड़ा बड़ा घर बना लिया है, अलमीरा के ऊपर और अलमीरा बनी हुई है, तो उसी में सीजनल कपड़े रखे जाते हैं। उसमें से समर वाले निकल आएंगे और विंटर वाले उसी में बैग में पैक करके उसी में रखे जाते हैं। तो ये सब कुछ मैं पैक कर रही हूँ। तो मैंने कहा चलो बैक साइड में रख देती हूँ, तो थोड़ा ऊपर है तो उसके लिए मुझे सीढ़ी भी चाहिए होती है। चलो मैंने कहा बैग तो पैक करके रखूँ ना, तो सीढ़ी लगा कर इकट्ठे ही सारे बैग पैक रखे हैं। देखिए सारे कितने मैंने तीन ब्लेज़र बड़े वाले रख दिए और तीन चार मुझे लगता है हाफ जैकेट मेरी पड़ी थी, एक फुल जैकेट। छोटे से बैग में ना बड़े अच्छे हैं, अगर आपको आ, लेने होंगे ना तो मुझे कमेंट कर देना, तो मैं आपको ना इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है क्योंकि ये ना बैग का मुझे लगता है फोर्टी टू फोर्टी फाइव का पर पीस पड़ा था ये, तो बड़े सस्ते पड़ जाते हैं। इधर मैं आगे जी अब बता रही हूँ ना, किसी को भूख नहीं है खाने की, तो इसीलिए मैं यहाँ पर अपना सूट भी प्रेस करने के लिए आ गई हूँ। तो बच्चों का है जी पेपर, उन्होंने जाना नहीं, इसलिए उनकी कोई यूनिफॉर्म प्रेस भी नहीं करनी। मैं यहाँ पर अपना ही सूट प्रेस कर रही हूँ। तो क्योंकि ड्रेस अगर पैक करी हो ना, सॉरी प्रेस करी हो ना, तो आराम से ना बंदा कम सुबह सुबह काम कर लेता और टाइमली अपने ऑफिस, स्कूल, जॉब पर जा सकता है। क्योंकि ड्रेस पहले बंदा सोचता रहता है यार क्या पहनूं क्या पहनूं, पाँच दस मिनट उसमें निकल गए, फिर उसके बाद उसको आयरनिंग करो, आयरनिंग करने में निकल गए पंद्रह बीस मिनट आपके ऐसे बच जाते हैं अगर उसको प्रेपरेशन आप एक दिन पहले कर लो, मतलब कि रात को कर लो। या फिर क्या करो, मैं गर्मियों में क्या करती हूँ ना, आ, पूरे हफ्ते के मतलब कि सिक्स डेज़ के सूट सारे प्रेस करके उसको मैं अलमीरा में हैंग कर देती हूँ, उससे भी मेरा बहुत टाइम बच जाता है। लेकिन सर्दियों में तो मेरी अलमीरा को जैसे कहते हैं सांस ही नहीं आती, भरी रहती हैं। विंटर के इतने सारे कपड़े, blazer, coat, jacket, sweater, tops, पता नहीं क्या कुछ कपड़ा मैंने अपने आयरन करके उसको हैंग कर दिया था। वहीं हमने एक किल्ली लगाई हुई है, वहीं पर ही हैंग कर देते हैं। बच्चों की यूनिफॉर्म भी वहीं कर देते हैं, बच्चे वहाँ उठाते हैं, उठा के अपना नहा के पहन लेते हैं। तो इधर आ गई थी मैं रोटियां सेकने, क्योंकि अब टाइम हो गया था आठ पैंतीस का। चलो मैं क्या फुलके बनाए जाएं, तभी बर्तन वर्तन समेटे जाएंगे, तभी सब लोग सोएंगे, तभी हम लोगों को भी आराम मिलेगा। तो ये आटा जो था ना दोपहर को मैंने बनाया, मतलब कि गूँथ के रखा था, लेकिन सबका मन बदल गया कि नहीं कुछ और बनाओ, संडे है, तो मटर पुलाव बना दिया था। तो इसीलिए आटे को दोबारा से मैं इसको अच्छे से गूँथ रही हूँ ताकि रोटियाँ फिर सॉफ्ट बन जाएँ। तो बुला लिया था मैं क्या चलो, और जितने कोई कह रहा था मैंने चावल खाना है, कोई कहता है नहीं जी एक ही चपाती खानी है, मैं कहा जो खाने ले लो, सब आके अपना अपना। तो बच्चे भी आके, जब बच्चों ने खुशबू सूंघी हो हो फिर तो उनको बड़ा अच्छा लगा, मम्मा मटर का निमोना है, क्योंकि दीक्षा तो खाती है सिर्फ बड़ी के कारण, उसको बड़ियाँ बड़ी पसंद है। अगर मैं वो आलू को बॉयल करके टमाटर आलू की रसीली सब्जी बनाऊँ ना, उसमें भी बड़ी डाल देती हूँ, वो भी उसको बहुत पसंद है। तो बड़ी के कारण वो सब्जी खा लेती है। मटर भी शुक्र है ये खाने लग गई है, नहीं तो पहले ये बहुत नखरे करती है, ये नहीं खाना वो नहीं खाना, अब खाने लग गई हैं, बड़ी हो रही हैं, हैबिट बन रही है इनकी। मैंने कहा आप जो कुछ घर में बनता है सब कुछ खाओ, आपकी हैबिट बनेगी अच्छे से। तो रोटियां सेकने लगी हैं, बच्चे हमारे अपने आप ही बड़े हो गए हैं, अपना खाना लिए। देखो प्लेट दिखा रही है कि मेरा ये खाना, मैं क्या दिखा तो देना, थाली कैसे सजाई है, सैलड रखा नहीं इसने दो जगह, नहीं तो अदरवाइज़ क्या होता है इसकी एक कटोरी में ही ना सब्जी होती, दूसरी कटोरी में लेती नहीं है। तो इधर ये यहाँ सब लोग खाना खा रहे हैं। अद्विका की देखो भाग भाग के खाना खाएगी, वो देखो भाग भाग के ना खाना खा रही है, एक जगह बैठ के उसने खाना नहीं है। मुझे भी भूख नहीं थी, मम्मी के घर जो चावलों का फरा आया था मैंने वही खा लिया, वही मेरा पेट भर गया था। तो मटर का निमोना मैं ब्रेकफास्ट में खा लूँगी। तो अभी मैं दूध पीऊँगी और टीवी पे चल रहा है जी कपिल शर्मा का शो, शो भी देखूँगी। आज मैंने मेहंदी लगा ली थी और दीक्षिता के मैंने लगा दिया था एलोवेरा दही वाला पैक, लेकिन देवांशी ने ऑयलिंग नहीं कराई थी, वो कह रही थी ऑयलिंग करो मम्मा। मैंने कहा दूध पीऊँगी और उसके बाद तुम्हारी ऑयलिंग करूँगी, स्किन केयर करके फिर मैं सोऊंगी। ये जो पार्टी ग्लो वाला पैक है ना, मैं सैटरडे की मैंने सुबह लगाया था। एक्चुअली मैंने ना शादी पर गई थी एक हफ़्ता पहले, तब भी लगाया था। तो इसमें मैंने यूज़ कर रही हूँ पाँच से छः चम्मच कच्चा दूध और उसमें मैं डाल रही हूँ कोकोनट ऑयल। मेरा ऑयल जम गया था, इसलिए मैंने नाइफ़ से वो ऑयल निकाला था, क्योंकि आजकल के मौसम में जम जाता है ना। तो हाफ चम्मच इसमें डाला है मैंने शहद और थोड़ा सा डाला है मैंने हल्दी। हल्दी मेरी घर की है, तभी आपको दानेदार दिख रही है। इन सारी चीज़ों को, चारों चीज़ों मतलब कच्चा दूध, कोकोनट ऑयल, हल्दी और शहद, इन सारी चीज़ों को अच्छे से बॉयल कर लेना। बॉयल करके आपका रिड्यूस होकर ये दो चम्मच रह जाएगा। उसमें आपने एक पाउच डालना है कॉफ़ी का। कॉफ़ी पाउडर फॉर्म में लेना है, दरदरी वाली नहीं लेनी है। उसके इसको अच्छे से पूरा मिक्स कर लेना। मिक्स करने के बाद मैं इसमें दो पाउडर और ऐड करूँगी। एक तो करूँगी ये ऑरेंज पील पाउडर, मतलब कि संतरे के छिलके का पाउडर आधा चम्मच, और एक पाउडर ऐड करूँगी सैंडलवुड पाउडर, मीन्स चंदन का पाउडर, इसी का भी मैं आधा चम्मच लूँगी। ये ना पैक बड़ा ही गजब का पैक है। एक्चुअली मैं दोबारा इस क्यों लगा रही हूँ, क्योंकि मैं ना एक हफ़्ते पहले शादी पर गई थी, तो वहाँ पर मैंने ये पैक का इस्तेमाल किया था। ये वाला जो पैक है ना, इंस्टेंट ही आपको पार्लर वाला जो ग्लो देगा और स्किन को वाइटन करेगा। बड़ा अच्छा पैक है ये, थोड़े टाइम में बड़ा ही अच्छा ही आपको रिजल्ट दे देता है। तो आज मुझे फेस पैक लगाने वाला ब्रश नहीं मिला था, तो ये ब्रश ना मिलने के कारण मैं चम्मच से लगा रही हूँ, लेकिन देखिए, लेकिन चम्मच से भी मेरा पैक बड़ा अच्छे से लग रहा है। इस पैक को लगाकर आपने 20 से 25 मिनट तक छोड़ना है। पैक को कभी भी पूरा नहीं सुखाना होता है, 70 टू 80 परसेंट ही पैक को सुखाना होता है, मतलब कि पूरा स्किन में अब्जॉर्ब हो जाए। जो भी पैक में चीज़ें जो डाली गई हैं ना, उसकी गुडनेस आपकी स्किन के अंदर चली जाए, तभी इस पैक को आपने उतार देना होता है। उतारना, अच्छा मैं तो लिप्स पे भी लगा लेती हूँ, और इस बिल्कुल ऑर्गेनिक चीज़ें हैं, आपने नेक को भी कभी भी स्किप नहीं करना है। ये मेरा पैक 20-25 मिनट हो गया था, सूख गया था, पूरा नहीं सूखा था। अब मैं फटाफट टमाटो रगड़ रही हूँ, टमाटो से ही इस पैक को उतारेंगे, क्योंकि आज ना, क्योंकि सैटरडे को मैंने स्कूल भी जाना था, तो इसीलिए मैं फटाफट इसको लगाकर टमाटर से 2 से 3 मिनट तक इसको अच्छे से सर्कुलर मोशन में मसाज कर रही हूँ। उसके बाद मुझे नहाना है, नहा के मुझे स्कूल जाना है। लगा के ज़रूर देखिएगा, आपको बिल्कुल भी ना, कहते हैं ना भी निराश नहीं होंगे इस पैक से। अगर आप लगाना चाहते हो रेगुलरली तो हफ्ते में इस पैक को एक बार लगाएं। सिंपल सी चीज़ें हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल पर पहली बार है चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Bye bye.